तो हेलो बच्चों, हेलो दोस्तों, जितने भी बच्चे हैं Nav aabha यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है बच्चों। और चलिए बच्चे, जितने भी आपके राज्य से बड़ी खबर आ रही है बीएड वाले बच्चों के लिए, उस पर हम विशेष यहाँ पे अपडेट लेकर आए हुए हैं। ये 16 दिसंबर के आपका लास्ट डेट यहाँ पे बताया जा रहा है। ध्यान से देखेंगे, सारी जानकारी देंगे। और अभी तक आपने अगर बच्चों हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो कर लें। दो चैनल है हमारे बच्चों, Nav aabha और Board Aabha, ठीक है। तो दोनों को सब्सक्राइब जरूर से कर लें। दोनों में इस तरह की जानकारी आपको मिलती रहेंगी, अपडेट मिलती रहेंगी और सारी अपडेट यहाँ पे जानकारी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर सभी यहाँ पे अपडेट किए जाते हैं, ठीक है, अपलोड किए जाते हैं। तो आप यहाँ से जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम पहले पढ़ के खबर आपको सुना देते हैं कि 16 दिसंबर के बाद पेपर वेरिफिकेशन कर दिया जाएगा, है ना। चलिए हम इस पर ले आते हैं खबर, पढ़ते हैं, आपको पढ़ के सुना देता हूँ। देखिए यहाँ पे न्यूज़ क्या कही जा रही है कि 16 दिसंबर के बाद पेपर वेरिफिकेशन कर लिया जाएगा नामांकन, ठीक है। तो आपका लास्ट डेट 16 दिसंबर है, है ना, आपको ये याद रखना है। और यहाँ पे देखिए क्या खबर आई हुई है, थोड़ा सा पढ़ देता हूँ मैं। देखिए यहाँ पे बच्चों क्या लिखा हुआ है कि बीएड में 40% सीटें खाली है और अंतिम मौका 16 तक ही आपको मिलने वाला है, ठीक है। अब अगली काउंसलिंग और अपग्रेडेशन की सुविधा उपलब्ध नहीं रहेगी, ठीक है। तो ये आपका लास्ट काउंसलिंग होगा। जितने भी बच्चे को डाउट होगा कि अगला काउंसलिंग होगा कि नहीं होगा, तो आप उसके आसार कम ही रखिए, हो भी सकता है लेकिन उसके आसार बहुत ही कम है, है ना। और अपग्रेडेशन की सुविधा उपलब्ध नहीं रहेगी, है ना। तो क्या इस पर न्यूज़ है, चलिए हम पढ़ के पूरा आपको खबर ही सुना देते हैं ताकि आप पूरी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन ले सको। राज्य के 325 कॉलेजों में बीएड के एडमिशन के लिए दूसरे दौर के लिए चॉइस फिलिंग, दूसरा दौर के लिए बताया जा रहा है कि चॉइस फिलिंग सोलह दिसंबर तक होगी। छात्रों के एक बार रीसेट करने का मौका दिया जाएगा, है ना। इसके बाद चयनित छात्रों की फाइनल सूची जारी कर दी जाएगी। जो अभ्यर्थी रीसेट नहीं करेंगे उनका पूर्व चयन ही बना रहेगा, है ना। तो जो आप कर चुके हैं उनका पूर्व चयन ही, पूर्व वाला जो आपका रीसेट है वही बना रहेगा, है ना। जिन अभी अभ्यर्थियों ने अभी तक काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन ही नहीं किया है वो अभी अपना रजिस्ट्रेशन उक्त तिथियों तक करा सकते हैं, है ना। कर लीजिए जल्दी से आप। छात्रों द्वारा अभ्यर्थी के रीसेट करने, चलिए और ऊपर पढ़ देते हैं। रीसेट, जिन विद्यार्थियों ने अभी तक काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं किया वो भी अपना रजिस्ट्रेशन उक्त तिथियों तक करा सकते हैं। छात्रों द्वारा अभ्यर्थी के रीसेट करने के बाद उनके द्वारा पूर्व में किया गया दूसरी काउंसलिंग और अपग्रेडेशन का चुनाव स्वतः रद्द हो जाएगा, ठीक है। तो देख पा रहे होंगे कि जो भी अभ्यर्थी से रिसेट करने के बाद जो कि आपको पूर्व में कर दिया गया था, उसके बाद दूसरी काउंसलिंग और अपग्रेडेशन का जो चुनाव होगा वो आपका रद्द हो जाएगा। कॉलेज का आवंटन मेधा एवं कॉलेज चयन वरीयता क्रम के आधार पर होगा। तो आपका मेधा सूची बनेगा, जो बच्चे ज़्यादा परसेंटेज लाए होंगे, जिनका मेधा सूची ज़्यादा आएगा, जिनका पॉइंट जोड़ के ज़्यादा आएगा, उनका चयन जल्दी होगा बच्चों। और जो भी आपको कॉलेज चयन किए हैं, मतलब कि वरीयता अनुसार कि कौन सा आपको रैंक वन रैंक टू की है, उसी के आधार पर आपको मिलेगा। यह अंतिम ऑनलाइन काउंसलिंग और इसके बाद कॉलेज आवंटित होने के बाद एडमिशन लेना अनिवार्य हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप ज़्यादा देर ना करें और अब अपनी यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ कि तीसरा काउंसलिंग नहीं होने वाला है। और देख लीजिए क्या लिखा हुआ है कि नोडल पदाधिकारी के अनुसार एक इस राउंड में अभ्यर्थियों को आवंटित कॉलेज में नामांकन लेना अनिवार्य है। इस राउंड के बाद अगली काउंसलिंग और अपग्रेडेशन की सुविधा उपलब्ध नहीं है। अगली राउंड की ऑनलाइन काउंसलिंग में जिन अभ्यर्थियों को, है ना, जिन अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटन कर दिया जाएगा उन्हें स्पॉट राउंडिंग काउंसलिंग में कोई दावेदारी नहीं बनेगी। सुन रहे हैं? और देखिए क्या लिखा हुआ है कि 10,890 विद्यार्थियों ने सेकेंड काउंसलिंग के लिए आवेदन किया था। 846 विद्यार्थियों ने ब्लॉक एंड अपग्रेड ऑप्शन का चयन किया था। ठीक है, इसी के बाद रिसेट का ऑप्शन दिया गया था क्योंकि बीएड में कुल 40% सीटें अभी भी खाली हैं, तो अभी भी काफ़ी सीटें खाली हैं चयनित, तो आप जल्दी जल्दी से अप्लाई कर दें। चयनित छात्रों को कॉलेज सा समय अपने डैशबोर्ड से लॉगिन कर नामांकित करने का नाम नामांकन स्वीकार कर डैशबोर्ड पर अपडेट करेंगे, है ना। बिहार प्रदेश में लगभग 21 महाविद्यालय माइनॉरिटी कॉलेज भी हैं जो कि माइनॉरिटी आपका कम्युनिटी से आते हैं, उनमें 50% स्थान संबंधित समुदाय के सीट्स बेड बीस बीस दो हज़ार बीस का बात कर रहे हैं, परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित है। उसके लिए सीईटी बीएड 2020 की परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। जिन्होंने अब तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया ऐसे छात्र भी 16 तक रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, ठीक है, करा लें। दूरस्थ शिक्षा के 14 से 16 दिसंबर तक जो काउंसलिंग होनी है उस काउंसलिंग को फिलहाल स्थगित कर दिया गया है। आगामी शेड्यूल की सूचना जल्दी वेबसाइट पर जारी कर दी जाएगी। और आपके 4 वर्षीय बीएससी बीएड है ना, बीए बीएड में नामांकन के लिए सीईटी बीएड उत्तीर्ण करती हूँ जो कि अभी तक नामांकन नहीं ले पाए हैं, वे 23-24 दिसंबर को वीवी कैंपस कैंपस में जुबली हॉल नरगोना परिसर में जरूरी कागजातों के साथ नामांकन ले सकते हैं। 2 दिनों तक ओपन काउंसलिंग होगी। नोडल पदाधिकारी के अनुसार यह अंतिम मौका है, इसके बाद नामांकन नहीं लिया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप वेबसाइट देख सकते हैं बच्चों। तो यहाँ से जितनी भी जानकारी मैंने आपको बता दी, तो 16 दिसंबर तक जो भी बच्चे ने अप्लाई नहीं किया वो कर लें और आपकी काउंसलिंग आगे नहीं होगी, यहाँ पे देख लीजिएगा, है ना। तो 16 दिसंबर के बाद पेपर वेरिफिकेशन करके नामांकन ले लिया जाएगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको सारी जानकारी पसंद आई होगी। ये आपको मैं आपको मैं यहाँ बता दे रहा हूँ कि 15 दिसंबर की ये न्यूज़ है और प्रभात खबर का मैंने यहाँ से खबर से आपको बताया है। तो अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्त बच्चे जितने भी हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। दो चैनल है हमारे, Nav aabha और Board Aabha. जितने भी बच्चे मैट्रिक और इंटर की तैयारी करते हैं उनके लिए Board Aabha है, और आप लोगों के लिए भी अपडेट यहाँ पे ग्रेजुएशन के बच्चों के लिए, बीएड के बच्चों के लिए सारी जानकारी यहाँ पे मिलती है। तो इसलिए दोनों चैनलों को सब्सक्राइब करिएगा, Nav aabha और Board Aabha, ठीक है। और आपके आने वाले जितने भी आगे चीज़ें हैं और आपके आगामी जितने भी काउंसलिंग है, आपको ऐसा एडमिशन मिल जाए, आपको जो कॉलेज सोचे हैं मिल जाए, यही मेरी कामना रहेगी। और बाकी के लिए धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही।